नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ओटीटी पे अवेलेबल हुई एक तमिल लैंग्वेज की फिल्म के बारे में जिसका नाम है Dada. इसका हिंदी डब वर्जन अभी कुछ ही दिनों पहले रिलीज़ हुआ है। ये एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए ये फिल्म एक डिसेंट सी वन टाइम वॉच मूवी साबित होती है। इस फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो मुकुंदन और सिंधु दोनों फाइनल ईयर्स के स्टूडेंट्स हैं और दोनों रिलेशनशिप में रहते हैं। वैसे में एक बार सिंधु प्रेग्नेंट हो जाती है और मुकुंदन उससे कहता है कि इस बच्चे को अबॉर्ट कर दे। हालांकि सिंधु ये करना नहीं चाहती और दोनों किसी अलग जगह जहाँ पे रहते हैं। अब मुकुंदन की कुछ कुछ गलतियां हैं, जैसे वो ड्रिंक करके आता है, फिर सिंधु को अटेंशन नहीं देता है, तो इसके कारण सिंधु अपने आप में बहुत ज़्यादा झिझकती है, अपने आप को पसंद नहीं कर पाती और अपने बच्चे को जन्म देते वक्त ही वो हॉस्पिटल से चली जाती है, छोड़ के चली जाती है। और मुकुंदन ये देख के बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वो सिंगल हैंडेडली अपने बच्चे को पालता है, बड़ा करता है। अब फिल्म की आगे की स्टोरी लाइन क्या होगी ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों इस फिल्म में सबसे ज़्यादा मुझे जो कमी लगी वो थी इमोशन की। ऐसी फिल्म में इमोशन भर भर के होने चाहिए थे, चाहे वो बाप और बेटे का रिश्ता हो, पति पत्नी का रिश्ता हो, बेटा और माँ का रिश्ता हो, एकदम इतने इमोशनल होने चाहिए थे कि आपकी आंख में से आंसू नहीं रुकने चाहिए। हिंदी फिल्म में भी एक ऐसी फिल्म बनी है, हालांकि सिमिलर नहीं है लेकिन कॉन्सेप्ट वाइज सेम ही है, रिश्ते, जहाँ पे अनिल कपूर, करिश्मा कपूर लीड रोल में नज़र में आए थे। और सेम ऐसा ही था कि वहाँ पे अनिल कपूर अकेले अपने बच्चे को पालते हैं, लेकिन वहाँ पे आप अगर आप इमोशन देखोगे ना, आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक एक सीन उस फिल्म का अंदर से झंझोड़ के रख दिया था। मैंने जब पहली बार वो फिल्म टीवी पे देखी थी ना, मैं अपने आंसू नहीं रोक पा रहा था। मैं तो खुद बच्चा था उस समय, फिर भी मैं अपने आंसू नहीं रोक पा रहा था। उसके गाने, प्रेजेंटेशन, हर चीज़ बेहतरीन थी, लेकिन Dada के समय ऐसा नहीं लगता है। फिल्म में बच्चे के साथ पिता के बहुत ही कम शॉट दिखाए गए हैं, बहुत ही कम। कुछ कुछ शॉट अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादातर शॉट गाने में और बस ऐसे ही दो तीन डायलॉग्स में ही चले जाते हैं। जो इमोशन हम कैरी करना चाहते हैं कि एक बच्चा अपने पिता के बारे में क्या सोचता है, एक पिता अपने बच्चे के बारे में क्या सोचता है, वो फिल्म में अच्छी तरीके से नहीं दिखाया गया। फिल्म में जो सिंधु का कैरेक्टर है वो शुरुआत में 10-15 मिनट के लिए रहता है और एंडिंग के लिए भी बस 10-15 मिनट के लिए रहता है, लेकिन उसके बीच में जो मुकुंदन का कैरेक्टर है, जो अपने बच्चे के लिए जो कुछ करना चाहता है, वो उतना मुझे अच्छा नहीं लगा। मतलब एक होना चाहिए ना कि यार एक बाप का जो स्ट्रगल है वो इतना इमोशनली दिखाया जाए, इतना आपको अंदर से तोड़ दिया जाए कि आप देख ना पाओ उस सीन को। लेकिन फिल्म में ऐसा हमें नहीं लगता।
वो स्ट्रगल तो करता है लेकिन ठीक ठाक ही लगता है, हमें कुछ ज़्यादा अंदर से तोड़ने का काम नहीं करता है। फिल्म में परफॉर्मेंस वाइज तो सभी का परफॉर्मेंस अच्छा ही था और फिल्म की हिंदी डबिंग भी अच्छी ही थी, लेकिन फिल्म अगर ज़्यादा इमोशनल होती, डायरेक्शन वाइज और ज़्यादा बेहतर होती तो फिल्म मुझे और ज़्यादा पसंद आती। फिल्म की जो लेंथ है वो ढाई घंटे से भी ऊपर है, मतलब बहुत ज़्यादा लंबी लगती है। बीच बीच में कहीं पे फिल्म खींची हुई भी ज़्यादा लगती है, क्योंकि फिल्म में इमोशन की कमी होती है तो हम कैरेक्टर से उतना ज़्यादा जुड़ नहीं पाते। तो फिल्म की अगर लेंथ कम होती तो फिल्म देखने में और मज़ा आता। बाकी फिल्म और ज़्यादा बेहतर हो सकती थी, लेकिन फिर भी आप एक टाइम के लिए भी ये फिल्म ज़रूर से देख सकते हो। मैं इस फिल्म को दूंगा फाइव आउट ऑफ टेन स्टार्स। आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलेंगे। जय श्री राम।